राजधानी Delhi के अलग अलग इलाकों में प्रशासन का पीला पंजा चल रहा है। प्रशासन का दावा है कि जहां जहां भी अवैध कॉलोनियां बसी हुई है वहां पर बुलडोजर चलाकर उनको हटाया जाएगा। अब ऐसे में कानून के जानकारों का इस मुद्दे पर क्या कहना है, इसी सिलसिले में आज हम पहुंचे हैं डॉक्टर A.P Singh ji के पास, जो Supreme Court के वकील हैं, जाने माने कानून के जानकार हैं। इनसे हम जानेंगे कि इनके नज़रिए में ये कितना ठीक है। अ, मैं जानना चाहूँगा सर, ये लगातार जो बुलडोज़र चलाए जा रहे हैं, क्या आप, आपके मायने में क्या है ये?
देखिए, जब बुलडोजर, जिसे आप पीला पंजा कहते हैं, जब वो कानून के दायरे में, कानून के आदेश से, कानून का जामा पहन के जब चलता है तो उसकी वैधानिकता होती है। जब वो अपने आप बिना कानूनी सहारा के, बिना कानूनी सहायता के, इलीगल, अनलॉफुल तरीके से चलता है, गैर कानूनी तरीके से चलता है, तो उसमें प्रतिशोध होता है। उसमें भावना आती कि आप राजनीतिक बदले की भावना से कर रहे हैं, राजनीतिक प्रतिशोध की भावना से कर रहे हैं, धार्मिक उन्माद के आधार पर कर रहे हैं, तब उसमें विरोध पैदा होता है। कानूनी रूप से आपने नोएडा में देखा, माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश पे चालीस-चालीस मंजिला इमारतें ध्वस्त कर दी गई, उनके तरीके सुझाए गए ध्वस्त करने के, सब कुछ किया गया। तो इस तरह से ये चीज़ जो है, कानूनी तरीके से कोई भी चीज़ होती है वो तो वैधानिक होती है, लेकिन इस तरह से किया जाना गैर कानूनी है, अवैधानिक है। और इसी आधार पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने इस पर तुरंत बहुत जल्दी स्टे दिया और स्टे लगाकर उस पर रोक लगाई गई, जिसके आधार पर, और ऐसा कई देश के कई भागों में ऐसा हुआ, तो उस पर आधारित होता है। अब बदले की भावना से, राजनीतिक प्रतिशोध से, बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के, बिना किसी नोटिस के, बिना किसी चार्जशीट के आप उसको आधार बना के कहेंगे, केवल कुछ जनमत के लोगों की खुशी के लिए जब आप ऐसा करते हैं तो वो दूसरा रंग ले लेता है। हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है, हमारा देश संविधान से चलता है, संवैधानिक नियम है, लोकतांत्रिक ढांचा है हमारा, उसको अगर आप नहीं अपना के करेंगे तो फिर ये गलत है, गैरकानूनी है।
सर, इसकी शुरुआत जहांगीरपुरी से हुई, जिसके बाद अब जगह-जगह प्रशासन का बुलडोजर चल रहा है। क्या वास्तव में इसे राजनीतिक रूप, अ, कहा जा सकता है?
नहीं, अगर वो कोइंसिडेंट नहीं है, अगर एमसीडी का प्लान था और उस घटना से जुड़ा हुआ नहीं था तो तो ठीक था, लेकिन अगर वो एमसीडी का प्लान भी उस घटना से बन के आया है, उस घात जो हुआ जहांगीरपुरी में उससे जुड़ा हुआ है, तो बिल्कुल उसकी निंदा होनी चाहिए और उसको नहीं इस तरह से सर्वमान्यता देनी चाहिए। और इसी आधार पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा, देखिए, जो आप बदले की भाव से करते हैं ये राजनीति की गलत है। आप पीछे देखेंगे, आप जब आगे बढ़ जाते हैं तो आप पीछे मुड़ के जब देखेंगे, उसमें पीछे देख के करेंगे तो उसको उचित नहीं माना जा सकता, कानूनी रूप से नहीं माना जा सकता। Access to justice for all, न्याय सबके लिए होना भी चाहिए, होते हुए दिखना भी चाहिए। क्या एक आम आदमी के साथ ऐसा हुआ है? आपने देखा, मैंने पहले भी कही ये बात, संसद भवन, कितने पूर्व सांसद लुटियन जोन में सांसदों की कोठियों पर जिन पर थे वो काबिज हैं, अभी भी किराया भी नहीं दे रहे हैं, लेकिन उनसे खाली नहीं हो पा रही, उनको नहीं हटाया जा रहा, वो भी अतिक्रमण है। कि माननीय उच्च न्यायालय के आदेश के बावजूद कि पूर्व मुख्यमंत्रियों को इस तरह के जो उनके आवास दिए गए थे उनको खाली कराया जाए, तत्काल प्रभाव से खाली कराया जाना चाहिए, लेकिन नहीं हो रहा है, नहीं कराया जा रहा। जब आप उनको नहीं करा पा रहे हैं तो गरीब शोषित पीड़ित मजदूर मजलूम जिसने अपना मकान बनाया है, मेहनत से बनाया है, आप उसे कह रहे हैं आज अतिक्रमण हुआ। आपने उन चीज़ों की जांच की, किस समय वो बनाया गया, उस समय के जेई कौन थे, उस समय का निगम पार्षद कौन था, उस समय का एसएचओ कौन था, उस समय के एसीपी कौन था, उस समय एनडीएमसी, डीडीए, एमसीडी का मेयर कौन था, चेयरमैन कौन था, किसके उस समय बने। आज की डेट में मकान की एज भी निकल आती है, सीमेंट और सरिया की एज निकल आती, कागज़ और स्याही की पता चल जाती कितनी पुरानी। उस आधार पर अगर आप उनके खिलाफ भी एक्शन लें, उनको भी दंडात्मक प्रक्रिया से गुजारें, तो उस गरीब को कम से कम राहत होगी। एक तरफ तो अतिक्रमण बनाया जाता है, बनता चला जाता है, उस समय आपके कहाँ थाने जाते हैं? जहाँ भी कहीं अतिक्रमण होता है, इस देश का कोई एक इंच हिस्सा जमीन ऐसी नहीं है जो किसी न किसी थाने के जुरिडिक्शन में ना आती हो, जो नगर पालिका या गांव पंचायत में ना आती हो। हर चीज़ बटी हुई है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट के आधार पर बाइफरकेट है। तो उस आधार पर ऐसा क्यों नहीं हो पा रहा है कि जिस आधार पर यह होना चाहिए, न्याय संगत बात होनी चाहिए, जिसको माना जाए, जिसको समझा जाए। इस तरह की अलोकतांत्रिक, अनैतिक, गैर कानूनी, अनलॉफुल एक्टिविटी को कोई भी व्यक्ति पसंद सभ्य समाज में नहीं करेगा और इसीलिए माननीय अदालत इस पर सख्त हुई है और इस पर होना चाहिए।
अगर बात करें, प्रशासन का दावा है कि वो अवैध रूप से बसी हुई है, इसलिए प्रशासन उस पर बुलडोजर चला रहा है। तो ऐसे में आपने न्याय की बात करी, जहां आपने एक और राजनीतिक मुद्दों की बात करी कि जो पूर्व सांसद हैं या पूर्व मंत्री हैं वो भी काबिज हैं, तो क्या उन लोगों के साथ न्याय हो पा रहा है?
नहीं हो पा रहा है। एक मौसम वैज्ञानिक राजनेता थे हमारे देश के, रामविलास पासवान जी, आज दुनिया में नहीं है, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे आराम से, आत्मा तो अजर और अमर है। लेकिन उनके मकान को खाली कराने के लिए केंद्रीय पीडब्ल्यूडी, सीपीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट को इतनी मशक्क़त करनी पड़ी। उनके लोग हाई कोर्ट गए, हमें खाली नहीं करना है, उनके लोग ऊपर तक गए, बड़ी लड़ाई लड़ी गई, बहुत उस पर यह सब हुआ, बवाल हुआ। क्यों, किस लिए? आप गरीब के यहाँ पंजाब भेज देते हैं और अमीर के यहाँ दूसरा आपका नज़रिया बदल जाता है। लुटियन जोन में कितने लोग अवैध अवैध अतिक्रमण किए हुए हैं, कितने लोग, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होती, उनके खिलाफ क्यों कार्रवाई नहीं होती है? एक गरीब के साथ पहुंच जाता है, उनका अतिक्रमण हटाओ, उनको तो आप भावना को देखिए, उस भाव को देखिए कि जिसका आपने घर तोड़ दिया, जिसका परिवार का मुखिया घर पर नहीं है, उसकी बूढ़ी माँ है, उसकी वहाँ बेटी है, दूधमुही बच्ची है, प्रेग्नेंट माँ उसकी बीबी है, जो डिलीवरी के लास्ट स्टेज पे है, आप उसका सामान बाहर निकाल के फेंक देते हैं सड़क पे, आप घर उसका तोड़ देते हैं। वो दो दिन बाद आएगा ट्रेन से, वो दो दिन पहले बाद उसे पहले वहाँ इंफॉर्मेशन मिलती है फ़ोन से, तुम्हारा घर तोड़ दिया गया। उसकी मना उसने देखिए, उसके मन की वेदना देखिए। आप कौन से समाज में रह रहे हैं? क्या आज नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन चुप है? चाइल्ड वेलफेयर, बच्चों के नाम पे बड़ी राजनीति होती है, बच्चों के लिए बड़े काम करने होते हैं, बच्चों के लिए बड़े मेगासेस पुरस्कार मिलते हैं हमारे देश के लोगों के लिए। क्या उस उस मकान में रहने वाले जो बच्चे को बाहर कर दिया गया उसके लिए चाइल्ड वेलफेयर, बाल न्यायालय, चाइल्ड वेलफेयर मिनिस्ट्री, ये सब चुप हैं। सीनियर सिटीजन एक्ट, बुजुर्ग के लिए बड़े कानून बनाए गए, बड़े एक्ट बनाए गए, बड़ी तारीफें हुई, बड़े संसद भवन में पास हुए कानून बने, लेकिन उस कानून की कंप्लायंस कहाँ हो पा रही है? उसके लिए होना चाहिए, उसको न्याय मिलते हुए दिखना चाहिए, वहाँ पर होना चाहिए। आपने उसको जाके तोड़ दिया, वो रोता रहता है, वो बूढ़ी आंखों से उसकी आंखों की नज़र चली जाती है रोते रोते। कभी फील करिएगा उस बूढ़ी माँ से जिसके सामने उसका मकान तोड़ दिया गया, जिस मकान में उसने गारा, ईंट, सीमेंट, पत्थर अपनी मेहनत की मजदूरी करके लगाया था। उससे पूछना कभी उस मां से जो सिर पर ईंटें रख रख के चढ़ चढ़ के गई थी बनाने, गिर गई सीढ़ियों से, पैर में मोच आई, चोट आई, खून निकला और आपने उसके मकान को ढहा दिया। उसके सामने उसकी आंखों के आंसू जितने अंदर जाते हैं उतने बाहर जाते हैं। उन आंखों की आंसू की तुलना कब होगी? Access to justice for all, न्याय कब, किसके लिए, कहां? केवल बोर्डों पे लिखा होता है न्याय सबके लिए उपलब्ध है, न्याय का हाथ सबके साथ नहीं है, न्याय का हाथ सबके साथ, न्याय का हाथ सबके साथ होते दिखना चाहिए। न्याय का हाथ सिर्फ अमीरों के लिए है, न्याय का हाथ गरीबों के लिए इस देश में नहीं है।
अगर मैं बात करूं डॉक्टर A.P Singh ji को कानून का जानकार कहा जाता है और कहा ऐसा भी कहा जाता है कि हमेशा वो लोगों की आवाज़ बनकर सामने आते हैं, तो अब इस मुद्दे के लिए क्या कुछ सोचा या कुछ उनका कुछ कदम होने वाला है?
नहीं, कदम उनका हो रहा है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय हमारी है, सर्वोच्च न्यायालय का मैं लाइफ टाइम मेंबर हूँ और माननीय सर्वोच्च न्यायालय उस पर संज्ञान लिया है, किया है कार्रवाई, उस पर स्टे दिया है और निश्चित तौर पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय जागरूक संस्था के रूप में है। वो इस म्यूटेट चुप रहने वाली संस्था नहीं है कि मूक बधिर संस्था नहीं है, वो जागृत है, जिंदा है, जिंदा दिखती है। आपने देखा किसान आंदोलन में हमने लड़ाई लड़ी, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने स्टे दिया और माननीय मोदी जी का हम सम्मान करते हैं, आदर करते हैं, श्रद्धा से नतमस्तक हो जाते हैं। उन्होंने उस बिल, किसानों के बिल को वापस ले लिया। माननीय सर्वोच्च न्यायालय में 26 जनवरी रिपब्लिक डे पे या निकालने के लिए रैली, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जमानत दे दी थी, उस पर भी संज्ञान लिया और बेल कैंसिल कर दी। तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय और हमारे देश की उच्च न्यायालय जो संस्थाएं हैं वो जागृत हैं, जीवंत हैं, जीवित हैं, जीवित दिखती भी हैं, दिखाती भी हैं और मैसेज भी देती हैं कि हम हमारे सामने, हम इतिहास में ये नहीं लिखा जाएगा कि जब ये घटना हुई, जब ऐसी बात हुई तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय चुप रही। हर मामले में बहुत अच्छा सटीक जवाब देते हैं।
माननीय मोदी जी सबका साथ सबका विकास कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, लेकिन ऊपर का आदेश नीचे क्यों नहीं आ पाता है? कई बार ऐसा हो जाता है, जैसे माननीय राजीव गांधी जी कहते थे ऊपर से एक रुपया चलता है, नीचे पच्चीस पैसे आ पाते हैं, तो ऐसे क्या कारण है बीच में पचहत्तर पैसे चले जाते थे? तो ऐसा ही माननीय मोदी जी के देश के नायक हैं, दुनिया के लिए बड़ी अच्छी मिसाल हैं, बहुत अच्छे कार्य करते हैं, लेकिन उनके इन तरह के भी कार्यों को करना चाहिए, उनकी विचारधारा को निचले स्तर पर भी लागू होना चाहिए। इससे उनको भी कहीं ना कहीं दुख पहुंचता है, उनकी भी आत्मा को ठेस पहुंचती है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। वो सबका साथ सबका विकास चाहते भी करते भी होता है। उनकी नीति में ऐसा कहीं नहीं है। उनकी नीति में, केंद्र की नीति में कहीं पंजा चलाना है, कहीं पीला पंजा चलाना है, बुलडोजर चलाना है, कहीं उन्होंने बुलडोजर चलाने का विधेयक पास किया, कहीं उन्होंने बुलडोजर चलाने के लिए नियम बनाया। जो नियम है वो है कर रहे हैं। दिल्ली नगर निगम की बात थी, उन्होंने तीनों निगमों को एक करने के लिए बात की, तीनों निगम एक हों, अच्छी बात है, एक मेयर हो, अच्छा संसाधन हो, हड़तालें बचेंगी, लोगों में जो मिसकन्फ्यूजन होता है वो चीज़ें बचेंगी, लोगों को अच्छे टाइम पे सैलरी मिलेगी, कर्मचारियों को अच्छा होगा, सुविधा मिलेगी, दिल्ली का विकास होगा, दिल्ली की जनता का विकास होगा, दिल्ली में सफाई व्यवस्था, स्वच्छता व्यवस्था, जल व्यवस्था, ये सब चीज़ें बढ़ेंगी, अच्छी बात है, लेकिन होना चाहिए। लेकिन ये कई मामलों में चालीसा पढ़ना, रामनवमी करना, सुंदरकांड पढ़ना करना, ये गुनाह नहीं है, कहीं नहीं गुनाह है। मेरी माता जब से मैंने जन्म लिया है और मैंने देखना शुरू किया है, जीवन में सुबह प्रतिदिन पूरा सुंदरकांड पढ़ती हैं, लेकिन कहीं कोई चर्चा नहीं होती इस बात की, चर्चा नहीं की जाती है। दुख होता है आज लोग हनुमान चालीसा लेके बड़े बड़े नेता पढ़ जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में हनुमान चालीसा पढ़ते हैं। अरे हनुमान चालीसा तो सब, हनुमान तो सबके हैं, सबको याद है, लेकिन किसी के घर पे पढ़ेंगे जाके हनुमान चालीसा, कहीं कोई मंदिर में पढ़ेगा जाके हनुमान चालीसा, कोई मंदिर में नमाज पढ़ेगा आके, कोई ये करेगा। ये चीज़ें हमारे देश की जो सार्वभौमिक है, धर्मनिरपेक्ष है। हमारा देश हिंदुस्तान सबको मिल के चलता है, सबके साथ एक साथ। गंगा जमनी तहजीब है हमारी, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी गुलिस्तान हमारा। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, इस नारे की ज़रूरत है आज। आज इस नारे की ज़रूरत नहीं रही कि हम हिंदुत्व की बात, हिंदू हैं, हम गर्व से कहते हैं हम हिंदू हैं, हम राम मंदिर निर्माण की तारीफ़ करते हैं, हम 370 की तारीफ़ करते हैं, लेकिन किसी के घर पे हनुमान चालीसा पढ़ना, कहीं किसी का झंडा लगा देना, अरे हमारा झंडा है, हमारे घर पे झंडा लगाओ ना, लहराओ ना, कौन रोक रहा है? अपने घर हनुमान चालीसा खूब पढ़ो, पढ़ो ना, 24 घंटे पढ़ो, एक ही बार क्यों पढ़ो, 12 बार पढ़ो। कौन हनुमान जी मना करते हैं? हनुमान जी तो आपके हैं, सबके हैं। और हनुमान जी के आदर्श को तो सीखो कि अपने प्रभु श्री राम के लिए सीना फाड़ के दिखाने की हिम्मत तो रखो, इतनी भाव तो लाओ अपने अंदर, पैदा तो करो।
आज कल प्रभु हनुमान, श्री राम, ये ऐसी हमारी धाती रही हैं कि जिनके लिए सारा देश एक हो जाता है, एक हो जाना चाहिए। भाई हमारी सभ्यता ये है कि हमारे में तो ये कहा कि तुम मंदिर का निर्माण करो पर मस्जिद को मत तोड़ो, भरे राम को घर दे दो पर अल्लाह को मत तोड़ो, मंदिर भी रहे मस्जिद भी रहे, सब मिले ऐसा निर्माण करो। क्या मिलेगा खून की सरिता बहा करके तुम्हें? है मजाक प्यार की गंगा बहानी चाहिए। हम गंगा की बात करते हैं, हम खून की नदियां बहाने की बात नहीं करते हैं। खून की नदियां बहाने में बहुत कम टाइम लगता है, लेकिन उन खून के धब्बों को धोने के लिए पीढ़ियां बीत जाती हैं, सदियां बीत जाती हैं उन खून के धब्बों। मुगल शासनकाल ने जो किया, आज उसके बदले कितना भुगतना पड़ रहा है। मुगल कालीन सभ्यता जो हुई, आज राम मंदिर मुगलों ने तोड़ दिया, राम मंदिर को तोड़ दिया, अयोध्या के मंदिर को तोड़ दिया, श्री कृष्ण के जन्मभूमि को तोड़ दिया, वहां मस्जिद बना ली। आज भुगतना पड़ रहा है, उस समाज को भुगतना पड़ रहा है, उसकी अच्छाइयां पीछे रह गईं। ताजमहल, लाल किला, कुतुब कुतुब मीनार, ये सब पीछे रह गए। एक गलत काम के पीछे सब अच्छाइयां आपकी विलुप्त हो जाती हैं, धूमिल हो जाती हैं।
सर, मेरा जो सवाल था कि क्या डॉक्टर A.P Singh ji अब इस मुद्दे पर कुछ अपना कदम आगे बढ़ाएंगे या उन लोगों की आवाज़ बनेंगे ताकि न्याय सबके लिए है, जो ये शब्द है ये वास्तव में सच साबित हो?
नहीं, ये याचिका हमारी माननीय सर्वोच्च न्यायालय में लगी हुई है। हमारे याचिकाकर्ताओं की तरफ से उनका मैं वकील हूँ और माननीय सर्वोच्च न्यायालय में जब भी इस पर सुनवाई होगी, आगे आएगा मैटर, तो हम उनका पक्ष रखेंगे और निश्चित तौर पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय सुनता है। हमारे देश में सभी का खून शामिल है यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान नहीं है। कोई ये समझता है किसी के एक का बाप का हिंदुस्तान है, ऐसा नहीं, सभी का खून शामिल है। गलत को गलत कहिए, सही को सही कहिए। अजान की बात आपने कही, हाँ, लाउड स्पीकर का कई बार दुरुपयोग होता है, जहाँ आवश्यकता नहीं वहाँ भी चलाया जाता है। उसको ध्वनि नियंत्रण करिए, कम करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा मुसलमान, पक्का मुसलमान, देश के मादरे वतन से प्यार करने वाले मुसलमान को लाउड स्पीकर नहीं चाहिए। उसे पांच वक्त की नमाज कहीं भी मिल जाए, उसे वो पढ़ने के लिए चाहिए। वो इस झगड़े में नहीं पड़ना चाहता है। आपने देखा राम मंदिर निर्माण हुआ तो सबने सम्मान किया, उसे इससे नहीं मतलब। ये जो लाउड स्पीकर की राजनीति, नमाज की राजनीति, हनुमान चालीसा की राजनीति, सुंदरकांड की राजनीति, ये केवल राजनीति के लिए है। और इसीलिए आपने देखा अभी राणे जो दंपति पकड़े गए, उन्होंने सीधे आरोप लगा दिया, पानी नहीं मिला, हमें ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, वो नहीं मिला। कमिश्नर ऑफ पुलिस महाराष्ट्र ने सब वीडियो दे दी कि आप चाय पी रही हैं, या आप पानी पी रही हैं, या आप हंस रही हैं, या आप बैठी हैं, या आप डिब्बा वाली चाय पी रही हैं। फिर क्या इस तरह से एक ऐसे पद पर बैठे हुए व्यक्ति जो आप सांसद हैं, और माननीय उच्च न्यायालय मुंबई ने यही कहा साफ तौर पे कि आप ऐसे पद पर रहकर ऐसी बात करते हैं, ऐसी भावना रखते हैं, ऐसा भाव रखते हैं जो दुखद है, निंदनीय है, और अब उनकी याचिका डिसमिस कर दी।
तो ये थे हमारे साथ कानून के जानकार डॉक्टर A.P Singh, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से हमारे देश में आज भी हिंदू मुस्लिम एक साथ की ज़रूरत है और इसका संदेश देने की ज़रूरत है। लिहाजा कहीं ना कहीं जो लगातार जगह जगह ये प्रशासन का जो बुलडोजर चलाया जा रहा है उसे राजनीति से नहीं जोड़ना चाहिए। Delhi से अपने सहयोगी दीपक ठाकुर के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.